Hello everyone, here is Deepti, welcome back to the channel. आज हम कंटिन्यू करेंगे class 10 exercise 9.1 with question number 8। तो इस क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। इस क्वेश्चन में हम वन वन लाइन रीड करेंगे और साथ में ड्रॉ करते जाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं question number 8। A statue 1.6 metre tall stands on a top of a pedestal. Pedestal क्या होता है? पेडस्टल जो है स्टैचू का बेस होता है जिसके ऊपर स्टैचू जो है टिका होता है। तो यहाँ पर स्टैचू की हाइट है 1.6 मीटर टॉल, ठीक। और पेडस्टल कहाँ पर होगा? पेडस्टल होगा ग्राउंड लेवल पर। तो फर्स्ट ग्राउंड लेवल बना लेंगे। तो यहाँ मैंने एक ग्राउंड लेवल बना लिया। इस ग्राउंड लेवल के ऊपर एक पेडस्टल है और पेडस्टल के ऊपर एक स्टैचू है। Next, from a point on the ground the angle of elevation, elevation का मीनिंग है नीचे से ऊपर की तरफ जो एंगल बनता है उसे कहते हैं elevation. Of the top of the statue, statue के टॉप से जो एंगल बन रहा है वो बन रहा है 60 डिग्री। अब स्टैचू का टॉप है ये पॉइंट और ग्राउंड लेवल पर कोई पॉइंट है तो यहाँ एंगल बन रहा है 60 डिग्री का, तो इसको ज्वाइन कर देते हैं, ये बन गया 60 डिग्री का angle. Next, and from the same point, उसी पॉइंट से the angle of elevation of the top of the pedestal is 45 degree. Next कहा गया कि पेडस्टल के टॉप पर, पेडस्टल का टॉप और जो स्टैचू है उसका बेस, वहां एंगल बन रहा है 45 डिग्री। तो इस पॉइंट पर जो एंगल बन रहा है वो बन रहा है 45 degree. Next, find the height of the pedestal, हमें पेडस्टल की हाइट फाइंड आउट करनी है। तो इस फिगर में टू ट्रायंगल बन रही है। फर्स्ट इसको नेमिंग कर लेते हैं, A B C and D. दोनों ट्रायंगल्स जो हैं उनका बेस जो है सेम है, डी सी दोनों में कॉमन है। तो नेक्स्ट हमें फाइंड आउट करनी है पेडस्टल की हाइट। हमें यहाँ पर A B, A B given है 1.6 मीटर, 1.6 मीटर हमें ए बी गिवन है। हमारे पास अगर ए सी टोटल लेंथ आ जाए ए सी की, तो उसमें से हम ए बी माइनस करके बी सी की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। क्लियर? तो फर्स्ट हम small triangle B D C इसको अलग से ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये अलग से ट्रायंगल ड्रॉ कर ली बी डी सी, जिसमें हमें बी सी की वैल्यू जो फाइंड आउट करनी है और डी सी भी हमें गिवन नहीं है, ठीक। तो यहाँ हम बी सी लेट कर लेते हैं एल, ठीक। यहाँ एंगल बन रहा है 45 डिग्री। तो फर्स्ट इससे हम डी सी की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे इस ट्रायंगल से, और इसकी वैल्यू यहाँ पुट करके हम टोटल लेंथ ए सी की फाइंड आउट कर लेंगे। तो सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट हम लेंगे इसमें ट्रायंगल बी डी सी, तो यहाँ लिखेंगे in triangle In triangle B D C, triangle B D C में हमें डी सी फाइंड आउट करना है, तो डी सी अपॉन में बी सी इक्वल टू, तो रेशो फाइंड आउट करने के लिए हम कौन सा फॉर्मूला पुट करेंगे, पंडित भद्री प्रसाद हर हर भोले सोना चांदी तोले। तो इस अकॉर्डिंग बी सी यहाँ पर है, बी सी परपेंडिकुलर है और डी सी बेस है, base upon perpendicular, base upon perpendicular, tan का रेसिप्रोकल कोट, रेशो बन रही है कोट की और एंगल है 45 डिग्री, 45 डिग्री। नेक्स्ट वैल्यूज पुट कर देंगे, डीसी को एज इट इज, बीसी हमने लेट किया एल, तो यहाँ लिखेंगे हम L equal to cot 45 degree की क्या वैल्यू है 1। नेक्स्ट डीसी आ जाएगा सोल्व करके एल इंटू वन एल, ये जो लेंथ आ गई है डीसी की आ गई है, डीसी की हमने लेंथ फाइंड आउट की है एल, तो एल यहाँ पुट कर देंगे हम। नेक्स्ट हम बड़े वाले ट्रायंगल ले लेंगे, ट्रायंगल ए डी सी, तो यहाँ हम लिखेंगे in triangle A C D, A C D, इस ट्रायंगल में हम फर्स्ट फाइंड आउट करेंगे ए सी की लेंथ, तो ए सी को न्यूमिनेटर में लिख लेंगे A C upon D C, base है D C equal to ratio बनेगी, ए सी है perpendicular, perpendicular upon base, D C base है तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस, रेशो बन रही है टेन की, टेन एंगल है बड़े वाले ट्रायंगल में सिक्सटी डिग्री का, सिक्सटी डिग्री। नेक्स्ट ए सी की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है, ए सी को एज इट इज लिखेंगे, डी सी की वैल्यू हमने फाइंड आउट की है एल, तो एल यहाँ पुट कर देंगे, tan sixty degree, tan sixty degree की ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल में क्या वैल्यू है रूट थ्री। नेक्स्ट ए सी आ गया सोल्व करके रूट थ्री एल। नेक्स्ट हमें फाइंड आउट करनी है बी सी की वैल्यू, ए सी जो है किसके इक्वल होगा, A C equal to A B plus B C, means ये पूरी साइड जो है किसके इक्वल है A B plus B C. तो यहाँ हम वैल्यूज पुट कर देंगे, ए सी की वैल्यू है हमने फाइंड आउट की root three L, root three L equal to A B, A B की लेंथ हमें गिवन है one point six plus B C, B C हमने लेट की है, एल लेट की है, तो एल यहाँ पुट कर देंगे। नेक्स्ट एल को हम लेफ्ट साइड पे शिफ्ट कर लेंगे, root three L minus L equal to one point six, common आ जाएगा L, L into root three minus one equal to one point six, तो एल आ जाएगा सोल्व करके one point six upon root three minus one. अब एल की वैल्यू जो है सोल्व करके आई है one point six upon root three minus one. अब जब भी न्यूमिनेटर में रूट में हो कोई नंबर तो हम उसको रैशनलाइज करते हैं, तो इसको रैशनलाइज करेंगे, तो जब रैशनलाइज करते हैं जो साइन डिनोमिनेटर में है उसका ऑपोजिट साइन लेते हैं, तो root three plus one upon root three plus one, तो एल की वैल्यू आ जाएगी सोल्व करके। फर्स्ट इसको मल्टीप्लाई करेंगे one point six into root three plus one डिनोमिनेटर में हो जाएगा A minus B A plus B, ये किसके इक्वल होगा, A square minus B square, root three का स्क्वायर माइनस वन। तो ये सोल्व करके आ जाएगा रूट थ्री का square three, three minus one two. तो एल की वैल्यू सोल्व करके आ गई one point six root three plus one upon में टू। वन पॉइंट सिक्स टू से कैंसिल हो जाएगा, तो कैंसिल करके आएगा जीरो पॉइंट एट। तो आंसर आ गया सोल्व करके zero point eight root three plus one. Unit यहाँ पर यूज हो रहा है मीटर, तो ये इसका आंसर आ गया। तो लेंथ ऑफ पेडस्टल हमने फाइंड आउट की है zero point eight root three plus one. तो एक्सरसाइज नाइन पॉइंट वन का क्वेश्चन नंबर एट कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट सेशन में स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन।